हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताऊंगा कि आप घर पर काव पी को कैसे ग्रोव कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमें चाहिए एक पॉलिथिन की शोटी शीट डिस्पोजल गिलास में मिट्टी और एक मारकर सबसे पहले हमें जो यह सीट्स है इसको मिट्टी के अंदर लगा देना है जैसे हमारे पास यह चाहर सीट्स है और हलके हाथों से इसको दबा देना है अब इससे पानी देना है बाने देने के बाद दुबारा फिर कवर कर देना है यह देखिए थुड़ा और दबा देना है और उसके बाद हमारे पास जो यह पॉलिथिन की शीट है शीट के साथ गिलास को कवर कर देना है अच्छी तरह से कवर कर देना है यह दिखिए और हम इस पर जो आज की है जो डेट वो लिख देंगे और इसे दो तीन दिन के लिए दूप के नजदीक और दूप के अंदर छोड़ देंगे दो दिन के बाद हमें जो यह पॉलिथिन की शीट है इसे उतार देना है और देखिए हमारे जो जो सीट्स हैं वो ग्रो कर चुके हैं सीट्स को हलके हाथों से उठा लेना है यह देखिए हमारा जो सीट्स है वो जर्मिनेट कर चुका है अब हमें एक सीट्स को उठा लेना है हलके हाथों से उठाना है और जो जो यह वाइट पोर्शन है इसको मिट्टी के अंदर लगा देना है दूसरे डिस्पोजल में और मिट्टी के साथ कवर कर देना है कवर करने के बाद हमें इसमें पानी डालना है अच्छी तरह से मिट्टी को मौश्ट कर देना है और दो तिन दिन के लिए छोड़ देना यह देखिए फ्रेंड्स दो दिन के बाद हमारा जो काव पी का जो सीड था वो ग्रो कर चुका है और इसमें दो लीव्स आ गई है और हम आज से गाडर में लगा सकते हैं और हम आज से खो क्या माई आज सूब लगा और दोस आज से राडरा कंवे और और इस धबोन हमाल भादija लिए पक्वें